17 अटूबर की तारी का भारती कृरिकेट के इतहास में काले अक्षरों में लिख दी गई है ऐसा इसलिए क्योंकि बेंगलूरू टेस्ट में टीम इंडिया की पहली बारी 46 रन पर ही सिमिट गई क्या रोहित, क्या कोहली और क्या केल राहुल एक से बढ़कर एक दिकजों से भरी टीम इंडिया की बैटिंग लाइन अप ताश के पत्तों की तरहां ढह गई सिर्फ दो बलेबाजों ने इस दौरान डबल डिजिट में स्कोर किया लेकिन हद तो तब हो गई जब एक या दो नहीं बलकि पूरे पांच बलेबाज शूने के स्कोर पर बिना खाता खोले वापिस पविल्नियन लोट गए रोहित विराट से ज्यादा रन तो तेज गेंद बाज मुहमत सिराज के बल्ले से आए यही वज़ा है कि अब टीम इंडिया का नाम क्रिकेट की तीन शर्मनाख लिस्ट में शामिल हो गया है 46 पर आल ओट होने के बाद टीम इंडिया का नाम एक टेस्स इनिंग में भारतियें पिचो पर सबसे कम रन बनाने वाली टीम की लिस्ट में टॉप पर आ गया है इससे पहले न्यूजिलेंड की टीम साल 2021 में भारत के खिलाफ 62 की स्कोर पर ओल आउट हो गई थी तो वहीं 1987 में टीम इंडिया वेस्टेंडीस के खिलाफ 75 रन पर चलती बनी थी यानि कुल मिलाकर रोहित एंड कंपनी ने अपने हालात को बत से बत्तर कर दिया है अब ये तो हुई भारतिय बिचों की बात लेकिन शर्मनाक लिस्ट का ये सिंसिला पूरे एशिया में भी जारी है एक पारी में 46 रन एशियाई सरजमी पर किसी भी टीम का टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में सबसे कम स्कोर है इससे पहले वेस्ट इंडिस की टीम साल 1986 में पाकिस्तान के खिलाफ 63 रनों पर ओल ओठ हो गई थी वहीं भारतिय टीम के इतिहास में ये उसका पूरी दुनिया में सबसे तीसरा छोटा टोटल है भारत ने साल 2020 में एडिलेड में औस्ट्रेलिया के खिलाफ 36 रन बनाए थे जो की टेस्ट मैच की एक पारी में भारत का सबसे छोटा टोटल है वहीं 1974 में इंगलेंड के खिलाफ भारतिय टीम 42 रन पर ओल ओठ हो गई थी बात अगर मुकाबले की करें तो बेंगलूरू के मैदान में पहले दिन जम कर बारिश हुई तो दूसरे दिन टीम इंडिया के बलेबाजों पर न्यूजिलेंड के गेंद बास कहर बरसाते हुए निजार आए जिसका टीम इंडिया के कप्तान रोहित शर्मा सहित उनकी टीम टॉस शीत कर पहले बलेबाजी चुनने के बावजूद नहीं कर सकी नतीजा ये रहा की टीम इंडिया को बेंगलूरू के मैदान में एक शर्मनाक रिकॉर्ड का सामना करना पड़ा और उनकी टीम 92 सालों के टेस्ट क्रिकेट इतेहास में पहली बार अपने घर पर सबसे कम 46 के स्कोर पर सिमिट कई बेंगलूरू के मैदान में पहले दिन बारिश होने के बावजूद दूसरे दिन मौसंग खुला तो टीम इंडिया के कप्तान रोहित शर्मा ने पिच पर नमी होने के बावजूद चैलेंजिंग कंडिशन में टॉस जीत कर पहले बाटिंग करने का फैसला किया इसका फायदा न्यूजिलेंड के तेज गिंदबास, टिम साओधी, विलियम ओरेक और मैट हेन्री ने उठाया पहली पारी में साओधी नेक, विलियम ओरेके के चार और मैट हेन्री ने पांच विकेट चटकाए इस मैच में भारत को पहला जटका 9 के स्कोर्ट पर लगा था लेकिन 46 आते आते पूरी भारती क्रिकेटीम आल आउट हो गई